लेकिन किसान का बेटा क्यों नहीं किसान बनना चाहता है। कि हमारे बच्चों को चाहता जाने की ज़साइक में यह पडिए मैं और बेगु सराई के सिक्षक बेगु तो आएसी चीजह हैं जिसके द्वारा बेगुसराय का आर्थिक विकास किया जा सकता है लेकिन बेगुसराय का आर्थिक विकास तब होगा ना जब टीवी पर ये मुद्दे निकल करके सामने आएंगे टीवी पर चुनाव की खूड चर्चा हो रही है सबसे जादा चर्चा तो इस बात की होती कोन बोला? कोन बोला कि मकाबला त्रिकोनिय हैं? मकाबला भी त्रिकोनिया होता है उससे दिन वा को लड़ा hilarious है इसनी दूगा हो लड़ािशा है इसनी आमने सामने की होती है और यह लड़ाई दो दोगों चे भीच की लड़ाई नहीं है ये लड़ाई एक जन्मे की लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई एक पार्टी को बचाने की लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई इस देश में तिरंगे को बचाने की लड़ाई है, इस बात को आप समझ लीजिए, ये लड़ाई इस देश में गल को बचाने की लड़ाई है, इस उस्तराई को जो अपमानित करने वाली ताक्ते हैं, उनका जूत है, इसलिए हम कहते हैं, ये लड़ाई ठक बनाम लूज की है, और सच बनाम जूज की है, ये लड़ाई लोगतंत्र बनाम नोटतंत्र की है, और हमको पूरा भरोसा है, कि इस लड़ाई में हख जीतेगा, सच लूक तंत्र जीतेगा उसकात का हमको भरोसा है, इसलिए जो हमारा भरोसा है, वो हवाम ध्रे भरोसा हुए भरोसा हैं, नहीं? आप लोग काभी है? चारों तर्व दो सहे आवाज आ रही हैं? और यही कारण है कि BJP को हमारे खिलाप कहने के लिए कुछ नहीं है. तो बीजेपी दो तरह का बीडियो बनाती है एक बीडियो मुशलमानों के बीच में घुमाती है और दूसरा बीडियो घुम्यारों के बीच में घुमाती है घुम्यारों के बीच में जाकर के कह रहे हैं कि भाई ये तो सेना विरोधी है यह तो टुगरा टुगरा गैंग का आदमी है, सबसे पहली बात मैं सफाई नहीं देता हूँ, मुझे सफाई देना पशन नहीं है, लेकिन मैं एक सच आप तमाम लोगों को बताता हूँ, सच ये है कि सेना के नाम पर सबसे ज़्यादा गंदी राजनिती अगर इस देश में क बोल रहा हूँ, तो मैं ये सोच समझ करके बोल रहा हूँ, क्योंकि चुनाव आयोग के बार बार कहने के बावजूद, पढ़ान मंत्री ने और अमिस साह और इनकी पूरी की पूरी पाटी ने चुनाव आयोग की धज्यां उराई और मना करने के बावजूद, सेना का नाम बार बार अपने भाशनों में लिया है और जब उसने लिया है तो यह जरूरी है कि बेगुस राय जिला को जो उन्हों ने अपमानित किया है यहां से उनको एक मुहतोर जवाब देने की जरूरत है कि मेरे घर से मेरे पडिवार से हमारा एक भाई इस देश की सेवा करते हूं अपनी सहादत भी है और आप कहते हैं कि हम सेना बिरोधी हैं हम सेना बिरोधी नहीं हैं हम सेना के नाम पर जो कुर्सी पाने वाले लोग हैं उनके बिरोध में खर हैं इस बात को जाने हैं हमारा साफ साफ मानना है कि किसी भी इस्थिती में सेना के नाम पे राजनिती नहीं होनी चाहिए किसी भी इस्थिती में सेना को घसीट कर राजनिती में नहीं लाना चाहिए सेना इस देश में अच्छुन है उसके उपर कोई सवाल नहीं खड़ा करना चाहिए और सेना का जो काम है, सेना ने हमेशा अपने काम को किया है, लेकिन ये सरकार जो हमेशा अपने काम में नाकाम रहती है, सेना के पीछे छुप करके अपना जान बचाना चाहती है, और सेना के सम्मान से अपना मान सम्मान का रच्छा करना चाहती है, और यहां जब वो बिगु पूरा का पूरा भाजपा का कुल्वा अपनी रैली करने में बेस्त था एक माला चड़ाने की फुर्चत नहीं देता और आज जब भाशन देने के लिए चुनाव के बग्त तो चुनाव के बग्त चुनावी रैली में बवगला की तरह गरदन हिला करके चले गए अरे क्यों नहीं अभी साग है सहीद पिंटू सिंग के घरवालों से मिलने के लिए मैं ये सवाल इन से पूछना चाहता हूं इनके पास समय नहीं था इनके पास समय और वक्त नहीं है इस देश में पीरित किसान और सहाधत देने वाले जवान के घर पर जाने की ये बात आप कि अमीत साह मादरी निखषित के पास गए थे किसान के पास इनको ज जाते हुए देका है कभी किसान जिसने आत्म हत्या की हो उनके पड़िवार को आशू कोच्ते हुए देखा है कभी देखा है牛 है उनके साथ बैठ करके ये ख्रना खा रहे हो ये है एकी हकीकत और मन से खरा हो करके कहते हैं कि पुलवाना में सहीद होने वाले सहीद पिंटु सिंगों में सहादत देता इनको इतना भी नहीं मालूम है कि सहीद पिंटु सिंगी सहादत पुलवामे में नहीं हुई थी पुलवामा के बाद हुई जिनको इतना नहीं मालूम हो, वो सेना पे तुछ राजनीती करते हैं और कहते हैं कि हमने पाकिस्तान में घुच करके पाकिस्तान को मारा नगता है जिसे मोधी जी पाइलट थे और हवाई जहाद चळा रहे थे अब मोधी जी हवाई जाच चळा रहे होते तो अभिनम गिरता कि मोधी जी गिर जाते हैं कौन गया था महाँ पे देश के जवान गये थे ना इनका सच मैं आपको बताता हूं जिस मसूद अजहर पर फुलवामा का एटैक करने का आरोप है उस मसूद अजहर को किसने पकड़ा और किसने छोड़ा वीजेपी ने पकड़ा नहीं इस देश के जवानों ने उसको पकड़ा और भाजपा ने अपने लोगों को बचाने के लिए छोरा इस बात को आप जाने मुझेए यह हकीकत है, यह बात ठीक है, कि जहाज का आप हरन किया गया, लेकिन उस जहाज को छुडाने के लिए सेना तयार बेची थी, मैं यह प्रस्म पुछना चाहता हूँ, कि तब सेना को क्यों नहीं आदेश दिया गया, कि जाओ और जहाज को छुडा करके ले आओ, हम इस बाइमानी को समझे, यह बाइमानी यह है, कि आप दुकानदार से पंखा खरीद करके ले गए, दुकानदार आप से पूरा एक हजार रुपया लिया, पंखा जब आप अपने घर में ले गए, पंखा को जब आपने लगाया, नट भोल्ट टाइच दिया, पंखा नहीं चला, पंखा ले करके जब वापस गए आप, दुकानदार को कहने के लिए, कि ए भाइ, पंखा नहीं चल रहा है, तो दुकानदार कहेगा, कि हमारे देश के जवान कुर्वानी दे रहे हैं और आपको पंखे की परी हुई है, अरे देश को दे रहा है कुर्वानी, जवान ओधि दे रहे हैं कुर्बानी तुम ससुरी ही बताव याला काम कर रहा है कौं सवाल खड़ा कर रहा है कि हमारे देश के जभान बीड नहीं है मोडीजी जनम नहीं लिये थे न차 तब भी हमारे देश के जभान यॅ ludzie तर गिए अपनी बीड़ता दिखायी थी कि मोधी जी आँख भी नहीं खोले थे तब भी हमारे देश के जवान बीड़ती बताएं मोधी जी पहले पैदा हुए कि भगा सिंग पर इसे पहले पैदा हुए इस देश को हमेशा प्यूरों को पैदा करती रही है यह बताओ सहब कि आप प् शुत्री बन करके आपने क्या किया यह मत पंखे वाले की तरह बताहों कि पंखा काम महीं कर रहा चूंकि देश के जवान भी रएएं और तुमको पंखे की परिंुई है यूस सार्थिस को समझ्ये घ्रिया डिलिकि जालाकि अपना सारा का सारा नाजामी सेना की कामयावी से छुपा देना चाहते हैं सेना की काम्याभी अपनी जगह सेना को पूरा देश सलाम कर रहा है और सहीदों के नाम अपनी सलामत भेज रहा है उनके लिए दुआया कर रहा है उनको आसिरबात दे रहा है और सहीदों के पड़िवार के साथ ठरा है आप ये बताइए कि बतोर कि यह जांसद निधी का पैसा नहीं थर्च कर पाए और इनका मन्क्राले जब से ज़्यादा नोल पर फर्णिंग मन्क्राले है और मैं तो कहता हूं कि हाथ कंगन को आर्शी क्या पढ़े लिखे को भार्शी क्या आप वेगुसराय के लोग हैं वेगुसराय के चारो चवधी भूम कड़के देख लीजिए गिर्राश सिंग के नाम का एक पत्थर दिखा दिखा दिजिए हम समझ लेंगे कि गिर्राश सिंग इस देश में बतार मंत्री काम की है एक को को पत्थर जब चुनाव आया है तो कह रहे हैं कि हमारा तो नानी घर है बेगुसराय के पहराय के नानी घर है अब यह याद आया चुनाव के बाद तो चलिए नानी हौरे में हमके पत्थर दिखा दिजिए कि आप अपने नानी घर के लिए कुछ किये हैं इस बात को आप समझे कि यह बहस क्यों खड़ा किया जाता है क्यों इस तरह की बाते की जाती है ताकि इनका जो काम है जो काम यह नहीं किये हैं उस पर कोई सवाल नहीं खड़ा कर सके कोई यह नहीं पूछ सके कि ठीक है देश जिंदाबाद भरत मता कीजे बंदे मातरम हिंदुस्तान जिंदाबाद सब अपनी जगह पे है सेना जिंदाबाद हिंकलाब जिंदाबाद सब अपनी जगह पे ह यह बताईए मुद्दी जी हमारे खाते में 12,000 रुबएया ग्यों हैं, यह बताईए कि ज़वानों को 2 लोक 제품 क्यों के नहीं मिली, यह बताईए कुस देश में गont Panther हुं झुल को पूरा क्यों क्यों नहीं किया गया, यह सवाल है चुनाव यदि हो रहा है तो चुनाव इस मुद्दे पर होगा कि पिछला जो आपका घोषना पत्र था उस घोषना पत्र में जो आपने वादा किया था उन वादों में से कितने वादों को पुरा किया गया ये सवाल पुछा जाना चाहिए इस सवाल को गुमरा करने के लिए एक बात मैं आपको कह देता हूँ कि इनका इतिहास क्या है इनका इतिहास इस देश में शहादत का इतिहास नहीं है लगदारी का इतिहास है इस बात को याद रखिएगा इनका इतिहास इस देश में इस देश के लिए लगने का इतिहास नहीं है अंग्रेजों से माफी मांगन को याद रखियेगा कि जब इस देश केलो को मानने से इंधार कर दिया, इस दियह हम आपसे कहते हैं कि बिखास का जो यह इनका नारा है व एक छालावा है, ओ है धूखा है। पिकास करना इनका एजंडा नहीं है, जिस तरीके से मंदिर बनाना इनका एजंडा कभी नहीं था, सरकार बनाना इनका एजंडा था इस बात को आप चान लीचे, सरकार ये हर बार बना लेते हैं, लेकिन मंदिर नहीं बनता है, और मंदिर बनाने का एजंडा हर बार अगले प कि भोसना पत्र जो संकल्पत्र को सब्सक्राइब ही इस बात कि पड़ी है कि अगर हिंडुस्तान में राजनिकी होगी तो लोगों के मुद्धा पर होगी और लोगों का मुद्धा ये है कि सब को सिक्षा, सब को काम, मजदूर को मजदूरी, किसानों को उनके फसल का दाम, हिन्दू हो या मुसल्मान, सब को मिले बड़ावर का आत्म सम्मान, ये हमारा मुता है, इस लिए हम आप से आकर हो करने के लिए आये हैं, कि जब आप 29 तारिख को मतदान करने के लिए पूरा देश आपने करफ देख रहा है, कि लोग बाहर से आते हैं, आते ही वेकु सराई की मिट्टी को चुम लेते हैं, और उसकी मिट्टी अपने माथे पे लगा लेते हैं, और कहते हैं, कि क्या लाजवाब है यह थर्ती, क्या लाजवाब है यह मिट्टी, जो यहां से ए और देश का सच जब सामने लाया जाता है, जो सरकार के समर्थक हैं, तो गालियां देना शुरू कर देते हैं, कोई फेस्बुक पे गाली खा रहा है, कोई वाटसेप पे गाली खा रहा है, किसी को स्कूल के वाटसेप ग्रूप से बाहर कर दिया जा रहा है, किसी को वाफिस के वाटसेफ ग्रुप से बाहर कर दिया जा रहा है कोई आफिस में लड़ रहा है कोई चाई की दुकान में लड़ रहा है कोई खेत में लड़ रहा है कोई अडालत में लड़ रहा है कोई बस में बात बहस कर रहा है कोई ट्रेन में बहस कर रहा है ये तमाम लोग अपने अपने हिस्से की लड़ाई लड़ रहे हैं और ये जो तमाम लोग पूरे देश और पूरी दुनिया में अपने अपने हिस्से की लड़ाई लड़ रहे हैं लोग-कंत्र कि लड़ाई लग रहे हैं नियाय और बडावडि कि लड़ाई लग रहे हैं आम-अवाम के हख और हूप कि लड़ाई लगए हैं तो तमाम दोग बेगूः सराय के लोगों कि तरब आसा भरी नजलों से लेख रहे हैं कि बेगु सराई की धर्टी भी अपने हिस्से की लड़ाई लड़ेगी और इस देश को स्वाह करने वाले लोगों को प्रूदोर जवाब देगी इसलिए मेरा आप तुमान लोगों स्राग्रह है कि जब आप उन्टीस तारिक को मद्दान करने के लिए जाएगा इस वादान के बारा आपको पुले देश को एक संदेशा भूजने की ज़िए जिस तरीके से भादपा ने बेगु सराई की विट्टी को परणाम किया है इस बात को आपको इनाद रखने की लिए आप ये समझ लीजिए कि अगर ये मेरी व्यक्तिगत कराई होती अगर ये मु इस बारोप में इस बात को कि अगर अगर एक पिक माutet को थीक से जाना होता वह सब घॉस्टी को मिट्टी को बद्रेने कसे पहले रगार भार जाई पोचा होता सब्सका वाается है यह आरोप जूट है और इस जूट को हम जूट सावित करके रहेंगे यह वाप से हमारा वादा है लेकिन आप लोगों को भी इस बाद का जवाब आपको देना पढ़ेगा पूरी दुनिया को आपको यह संदेशा देना पढ़ेगा कि जो सरकार बेवु सराई को अभुमानिक करेगी जो सरकार इस रास्त कभी की धर्टी को रास्त दो ही सावित करने की कोशिश करेगी जो सरकार बेवु सराई के लोगों को नमूना बोलेगी जो सरकार बेवु सराई के मुझ्ट को गुमरा करेगी जो सर्कार गिरिराज जैसे नकारा मंती को हमारे उनकों धूमने का कोशिश करेगी, उसको करारा जबाब मिलेगा, उसको पुतोर जबाब दियागा, इस बात का हम तो पुरा भुरुसा है, इसलिए मैं आप तमाम लोगों से आत्रह करने के लिए आया हूँ, कि आज का वक्त एक गंभीर वक्त है, इस गंभीर वक्त में हम तमाम लोगों को एक चुट रहने की जरूरत है, और ये एक जूटता, मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ, ये एक जूटता, एक धंडे की और एक रंग की लिए जूटता नहीं है, इस बात को जुनाद में ठालनी चीए, एक अगर जूटता के हम से पुछा, कि आपकी बारी पर आपकी पार्टी का जंदा क्यों नहीं होता है, हमने कहा, साहब, अगर आचार संधिता नहीं होता, तो हम प्यांगा जंदा लगा करके अपनी बारी के खुण रहे हैं, लेकिन आपका आचार संधिता है, इसलिए हम पी पाथी का भंड़ालागांके नहीं गुमुदध हैं हम गुमुदध का भूंगा होगा हमकोवटो तुकर भरोसा है धियुक स्राइक के लोग आंख भोल परके इसको देख रहे हैं अगली बाठ còn प्राइस कारी को परिनाम आएगा तो हमारी कार पितिरंगा दो भूगा भराइ इसी दिए मैं आज तमाम जोवों से आग्रा करने के लिए आया हूँ, आज एक बड़ी मज़दार चीज हुई, जब हम लोग पधियात्रा के लिए आ रहे थे, तो रास्ते में एक बाराग जा रही थे, बाराग की गारी पे पुर्ष्ट में तित्का हुआ था, कनहया संक्री करने इसा क्यों लग रहा हूँ कि लड़ाई करनेजा भर्ष्ट मूढूने की नहीं है, यह लड़ाई एक भरफ भूद्वनवाले व्रोग नीं, जो कहते है, कि सरकार पुछ भी कळे, यह नहीं बताती है कि मोदी जी ने क्या अच्छा ताम को, कहते हैं कि सरकार जाते है कि पुछ भी करें क्या है हमको दोल पर लीटर पेट्रोल को नहीं खरीदा परें हम भोट सरकार को ही देगें एक तरफ वो लोग हैं जो कहते हैं कि अगर हमने भोट दिया है मोजी जी को मोजी जी से सवाल भी करेंगे आपको गाली देना है गाली दीजिए आपको मुकदमा करना है मुकदमा कीजिए आपको गोली देना है गोली दीजिए आपको जेल देना है जेल दीजिए हम सवाल पूछेंगे और परधान मंत्री से सवाल पूछना देश भक्ती है इसलिए मैं कि आप को कितना भी देस जोही कहते रहे नहीं है सक्ता से सवाल पुच्ते रही यही हं ड्राइ है इसलिए मैं कहते हूं यहे लडाई है कनेया भर्सेज मोधी की लडाई नहीं हैρέ लडाई मोधी भर्षेज्ट वीड़ पीपल आफ इंडिया की लडाई है इस बात पॉपनिंग कहीं से मिलेगा तो बेगु सराइ की धर्टी से मिलेगा इस बात को हमको पुरा प्रोसा है बेगु सराइ इतिहास बनाएगा और इतिहास बनाने के संबन में एक बात हमाद को कह ज़ते हैं ये जीवन का एक इत्फाक है इत्फाक ये है कि नंबर हमको एक मिल गया है एक नंबर मिल गया है और हमारा निसान जानते है क्या है कटनी किये हैं ना गहों काट लिए है ना कुम्चिस काटे है बोजा बना लिए ना भोट का पोजा भी सेयार लखिये उन्तिस तारीक को दवनी करना आँ हम लोगे करेंगे तारिक को दाउनी करेंगे और इस देश नहीं पूरी दुनिया को एक संदेशा देगे इस देश में लोग तंक्र जिन्दा है और बेगू सराय ने अस लोग तंक्र को अपने सर्टाइच बना करके रखा है तौर जवाब उमको पूरी दुनिया को द्यादा है इसलिए मैं दिल की फुकार सुनियेगा और दिल की फुकार यही होगी कि बेगु सराई को जिताना है बेगु सराई के मन सम्मान को बचाना है इसी आसामिश्वास के साथ आप कमाम लोगों को सुम्रिया राकते हैं अपनी बात को जितू करता हैं सुम्रिया इंकलाव जिंदावाद हमारी